सिक्किम आ जाएगा। और अपन देखें इसमें जो आगे दिया है कि त्योहारों का नगर मदुरै को कहा जाता है, क्योंकि जो सबसे अधिक त्यौहार होते हैं वो मदर ही मनाती हैं, यानी कि जो हमारी माता होती हैं वो सबसे अधिक त्यौहार मनाती है और वही सबसे ज़्यादा व्रत भी रहती हैं, यानी कि त्योहारों का नगर मदुरै, क्योंकि जो मदर होती हैं वही सबसे अधिक त्यौहार मनाती हैं। और इसमें जो आगे दिया है कि नवाबों का शहर लखनऊ को कहा जाता है, क्योंकि जो नवाब यानी कि जो राजा महाराजा होते हैं उनके पास लाखों रुपए होते हैं, यानी कि जिसके पास लाखों रुपए होंगे तो उनको अपन नवाब कह देते हैं, यानी कि नवाबों का शहर लखनऊ आ जाएगा। और इसमें जो आगे दिया है कि पर्वतों की रानी मसूरी, कैसे? क्योंकि जो पर्वत की रानी होगी यानी कि पूरे पर्वतों की रानी होगी तो वह आदेश देगी कि पूरे पर्वतों में मसूर की खेती हो, यानी कि मसूरी आ जाएगा, क्योंकि जो वो रानी है वो पूरे पर्वतों की रानी है और उसने आदेश दिया है कि पूरे पर्वत में ही मसूर की खेती हो, उसके अलावा वहाँ पर कोई भी खेती ना की जाए, यानी कि पर्वतों की रानी ने आदेश दे दिया कि मसूरी की खेती हो, यानी कि मसूरी ही आ जाएगा। और इसमें जो आगे दिया है कि सोया सिटी के नाम से मध्य प्रदेश को जाना जाता है, क्योंकि जब कोई व्यक्ति सोया यानी कि जब कोई व्यक्ति सो गया है तो दोस्तों उसको पता नहीं है कि हम मध्य में हैं या किसी प्रदेश में हैं, यानी कि कोई व्यक्ति सोया तो उसको कुछ भी पता नहीं चला कि वह मध्य में है या फिर किसी प्रदेश में है, यानी कि मध्य प्रदेश आ जाएगा, क्योंकि उसको सोने के बाद यानी कि सोया हुआ है तो उसको कुछ भी याद नहीं रहा कि वह मध्य में है या फिर किसी प्रदेश में है, यानी कि मध्य प्रदेश आ जाएगा। और इसमें जो आगे दिया है कि साल्ट सिटी के नाम से गुजरात को जाना जाता है, कैसे? क्योंकि जो साल्ट यानी कि नमक दोस्तों, और अपन नमक खाकर पूरी रात भी गुजार सकते हैं, यानी कि गुजरात आ जाएगा, यानी कि साल्ट इसका मतलब होता है नमक। और दोस्तों जो गरीब लोग होते हैं तो उनके पास यदि खाने के लिए कुछ नहीं होता है तो वो अपनी पूरी रात नमक खाकर ही उनको गुजारनी पड़ती है, यानी कि साल्ट सिटी के नाम से गुजरात को जाना जाता है। और इसमें जो आगे दिया है कि अंतरिक्ष का शहर के नाम से बंगलुरु को जाना जाता है, कैसे? क्योंकि अंतरिक्ष यानी कि जो इसरो है इसका मुख्यालय भी बंगलुरु में ही है, इसलिए अपन कॉमन सेंस लगाकर अपन इसको कह सकते हैं कि यदि अंतरिक्ष शब्द आएगा तो सीधे अपन बंगलुरु चले जाएंगे, यानी कि अंतरिक्ष का शहर बंगलुरु को कहा जाता है। और इसमें जो आगे दिया है कि महलों का शहर कोलकाता को कहा जाता है। कैसे? क्योंकि जो महलों का शहर होता है वो किसी को नहीं पता, यानी कि कोलकाता कि जो महलों का शहर है वह कहाँ पर है। और जो महल का शहर है वह दोस्तों कोल कोल कर बनाया जाता है, इसीलिए किसी को भी नहीं पता कि कहाँ पर है महलों का शहर, यानी कि किसी को नहीं पता। और कोलकाता यानी कि अपन देखें इनको एक बार फिर से देख लेते हैं कि त्योहारों का नगर मदुरै को, क्योंकि जो त्यौहार होते हैं वो मदर मनाती हैं, यानी कि मदुरै आ जाएगा। और नवाबों का शहर लखनऊ, क्योंकि जिसके पास लाखों रुपए होते हैं तो उसको अपन नवाब कहकर बुलाते हैं। और पर्वतों की रानी मसूरी, क्योंकि जो पूरे पर्वत की रानी है तो उसने आदेश दिया है कि पूरे पर्वत में मसूर की खेती हो, यानी कि मसूरी। और जो सोया, तो जो सोया सिटी है वो मध्य प्रदेश को कहा जाता है, क्योंकि जो व्यक्ति सोया तो उसको पता नहीं है कि हम मध्य में सोए या फिर किसी प्रदेश में सोए हैं, यानी कि सोया तो उसको पता नहीं चला कि वह मध्य में है या फिर किसी प्रदेश में है। और साल्ट सिटी गुजरात को, क्योंकि कुछ ऐसे गरीब लोग भी हैं जिनको पूरी रात गुजारनी पड़ती है, वो भी सिर्फ और सिर्फ साल्ट खाकर, यानी कि नमक खाकर उनको अपनी पूरी रात गुजारनी पड़ती है, यानी कि गुजरात आ जाएगा। और अंतरिक्ष का शहर बंगलुरु को, क्योंकि जो इसरो का मुख्यालय है वो भी बंगलुरु में है। तो इस प्रकार से आपको ये वाला भी याद हो गया होगा। और जो महलों का शहर है वह कोलकाता, क्योंकि किसी को नहीं पता यानी कि कोलकाता की महलों का शहर कहाँ पर है।